केरल में फिर एक बार नीपा वाइरस फैला है वाइरस के संक्रमन से कोजी गोड जीले में दो लोगों की मौत हो गई दोनों मौते एक निज्य अस्पताल में हुई हैं स्वास्त विभाग के मुताबिक मरने वालों में से एक के रिष्टिदार की हालत भी गंभीर है और उसे आईसियू में एडमिट किया गया है वाइरस से मौत की खबर के बाद पूरे राजय में अलर्ड जारी कर दिया गया है केंद्रिय स्वास्त वंत्री मंसुक मांडविया ने 12 सतंबर को कहा कि हालात समझने और संक्रमन के प्रबंधर में राजय सरकार की मदद के लिए विशेशग्यों की केंद्रिय टीम को केरल भी जा गया है राजय के मुखे मंतरे पिंडराई विजियर ने कहा कि प्रदेश सरकार दोनों मौतों के उकम भीरता से ले रही है लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि बने वालों के करीबी संपर्क में आने वाले लोगों का इलाज चल रहा है हाला कि इसे लेगर दोलोंकि चुंता भी काफी बढ़ गई है जानिए क्या है नीपा वाइरस क्या है इसके लक्षन और ये कितना खतरनाक है؟ प्लाइन क्लीनिंग के मुटाबिक नीपा वाईरस एक जानलेवा वाईरस है, जो जानवरों से इंसानों में फैलता है। के शुरुवाती लक्षणों में तेज बुखार, सिर्दर, सांस लेने में तकलीफ, गले में खराश, एट्रिपिकल नीमोनिया जैसे लक्षण दिखाई देते हैं। इंसानों के लिए नीपा वाइरस जानलेवा साबित हो सकता है, सेंटर फोर डिजीज कंट्रोल और प्रिवेंशन के मुताबिक नीपा वाइरस के 40 प्रतीशत से 75 प्रतीशत मामलों में मृत्यू हो सकती है। हाला कि मौत का आखड़ा इस बात पर भी निर्भर करता है कि इस बिमारी से बचाव के लिए स्वास्त अधिकारी किस तरह इससे मैनेज कर रहे हैं।